मैं संसद सत्र का शुक्रवार 28 जून को पांचवा दिन है राश्टपती के अभिभाशन पर धन्यवाद प्रस्ताओं पर आज से चर्चा की शुरुवात हो रही है न्यूज एजेंसी PTI के मताबिक लोगसभा में भाचपा नेता और पूर्व मंतरी अनुराग ठाकुर लोगसभा में चर्चा की शुरुवात कर सकते हैं और इस सत्र में पहली बार राहुल गांधी विपक्ष के नेता के तौर पर भाशन देंगे संसद में जाने से पहले राहुल गांधी ने कहा मैं PM से request करता हूँ कि नीक मामले पर प्यार से और अच्छी तरह से respectfully चर्चा करनी चाहिए वही देश के युवा घबराई हुए हैं उन्हें नहीं पता क्या होने वाला है संसद यहां मैंसे जानना चाहिए और उनको भरोसा मिलना चाहिए कि सरकार और विपक्ष उनकी चिंताओं को लेकर एक साथ है वधर राज्य सभा में धन्यवाद प्रस्ताओं पर चर्चा की शुरुवाद भाच्पा नेता सुधान शुत्रिवेदी कर सकते हैं 24 जून से शुरू हुआ सत्र तीन जुलाई तक चरेगा वहीं राज्य सभा में प्यम मोदी तीन जुलाई को चर्चा का जबाब दे सकते हैं इसको तुड़ा पीछे कर दोगे प्रस्ताइब कल ओपोजिशन के जो फ्लॉर लीडर्स हैं सब की मीटिंग हुए और युनैनिमस था कि आज हमें नीट का जो इशू है उस पे डिसकॉशन चाहिए हिंदुस्तान के स्ट्यूडन से मैं कहना चाहता हूं ये आपका इशू है और हम सब को लगता है इंडिया गटवंदन को लगता है कि आज सबसे जरूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविश्य हो तो हमें लगा कि यहां पे पार्लिमंट हाउस में नीट प पाए और मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्रधान मंत्री जी को कि यह युवाओं की इशू है और अच्छी तरह प्यार से डिसकॉशन होना चाहिए रिस्पेक्फुली डिसकॉशन होना चाहिए हम रिस्पेक्फुली करेंगे आप भी डिसकॉशन में जोइन कीजे आप लाए नीट में तो पार्लिमंट से मैसेज जाना चाहिए उनको भरोसा मिलना चाहिए कि हिंदुस्तान की सरकार और हिंदुस्तान का ओपोजिशन एक साथ मिलकर स्टूड़न्स की बात कर रहा है तो यह यह आपको बताना चाहिए